जी पंजाब नेना हिमाचल देखरे दर्शकान दा स्वागत है महत वाडेनल गौरव शुकला ते हाजर आं दस वजे दस शहर देनल शुर्वात पठानकोट तो पठानकोट हमलेच शाकदे के रिवीचाए सलविंदर सिंग नो अज दिली ले अंदा जारे हैस ते सप दा अज लाइ डिटेक्टर तेस्ट करवाया जा सकता है समबर देखरे दिशादम आ कि अकवाह किता किया और देख दोस्त नो जान तो मारन दी कूशिश हुई अलांकि SP उनादर दोस्ते उनादर उसोईया उनादर किसी ने तरनादर नुक्सान नहीं पहुंचिया पर उस्तो बाद दो जनवरी दी स्वेट दैशतगर्दी हमला पठाम कूट दे विच होया ते इस पूरे मामले दे विच न एनाईये जांच कर रही है ते एनाईये वलों SP सलविंदर सिंग नू दिली सद्या गया है ते पुछकिच आज लाई डिटेक्टर टेस्ट भी हो सकता है पुछकिच भी हो सकती है जैसे दारोख कर दे हैं पंकज खपाही जी मीडिया पत्रकार सरनल जुर चुकिच ने दिली तो पंकज जानना चामांगे SP सलविंदर सिंग नू दिली सद्या गया है और पहुछ चुकिए ने टीम अनू लेके थी पहुछ चुकिए या किनी देर देविच पहुछेगी और नाली जेस तरिकनल जो जानकारी मिल रही है कि अज़ पॉलियोग्राफ टेस्ट भी और नादा हो सकता है और नाली के तरिकनल क्योंकि और भ्यान लगातार बदल दे नज़र आएने स्वालाच और भ्यान नज़र आएने इससे नो त्यांच रखते है अज़े दिल्ली उनानों सद्धिया गया और दो बज़े तो बाद उनादा पॉलियोग्राफ हो सकता है जो बिल्कुल दो बज़े तो बाद पुछकेज ते पॉलियोग्राफ टेस्ट जड़ा किया चारिया हो सकता है पंकज दिल्ली स्पी नों सुद्या किया है पर जो अग्वा दैश्ट गर्दावलों किते हैं उन्हादा एक साथी वी सी रसोया वी सी जांच इलाई डिटेक्टर टेस्ट या पॉलिग्राफ टेस्ट स्पी तक सीमत होईगा या फिर रसोये या फिर जड़ा उन्हादा दोस् जखमी वी किताग्या दैश्ट गर्दावलों उन्हादा भी हो सकता है कोई इन्फरमेशन होन तक क्लियर होई होए जो जानकारी ऐस वले मिल रही है जो रसोया और जो उन्हादा दोस्त है उन्हादा तो एन्ना ये पहले पुछ केच कर चुकी है और हाले कोई दिल्ली उन् इन्हाद बदले सेगे उस तो बाद दिल्ली पॉलिग्राफ टेस्ट होना दा हो सकता है और उस तो बाद अगर एन्ने ये ठी टीम नू कितना किताए कोई शक लगता है कोई हल्ले भी स्वाल खड़े होन दे उस तो बाद रसुई और उन्हाद दोस्तनों भी सद्या जा सकत पर नवाज शरीफ नू एच चंगी तरह पता है कि एसवार उना को दैशित गरदां खिलाफ कारवाई तो एलावा कोई दूजी आप्शन बची नहीं है रिपोर्ट देखू दो शन्री दो हजार सोड़ा पठान कोट हमला जो गल्तियों कर दूढ़ाऀं पाकिस्तान और जो हर गल्तिक मास दूढ़ाऀंध माफ यह अपना हिंदुस्तान इसीन ता फिल्मी ने पर पाकिस्तान दी पारत विरुदी नापाख हरकतान दा साच ब्यान खागे पठान कोड़ दे गुनागारा नू पारत पक्षे गानी इटता है पर पाकिस्तान दे कोल गैशत गर्दा दी मदद वाली रवायत नू बलन दा आखरी मौका है क्योंकि इस वार नौज चरीफ ने हिंदुस्तान दे गुनागारा ने खिलाफ सक्त कारवाई ना किती ता फिर पाकिस्तान दुनिया नो मूद खोंड़ दे लायक नहीं बचेगा अब फुटबॉल जो है वो गोल की तरफ गया है पाकिस्तान की तरफ अब देखें पाकिस्तान क्या करता है इनके जो लीडर है उनको बुलाईए उनसे पूछो के पठान कोट में क्या हुआ सबूत भारत ने दिया हुआ है सबूत पाकिस्तान उद्धे जा चुके ने पर सबूत मिलन दे चार देन बाद भी हाले तक पाकिस्तान दे बलों दी गोना गारां दे खिलाफ कोई कारवाई नहीं हुई है हड़ा की इस में चाले पाकिस्तान दे परदान मंतरी नवाज शरीफ पठान कोट हमले थे दो वड़िया मेटिंगा कर चुके ने पर होन तक सिरफ कारवाई दा यकीन मिले है कारवाई नहीं हुई मुंबई दैशत गर्दी हमले दा मास्टर माइंड हाफिज साइद हले भी पाकिस्तान में सरयाम को मरे अईना नहीं गलगलते नवाज शरीफ नु दैशत दा आईना भी लिखौन तो बास नहीं होदा मोदी नवाज मुलाकात तो बाद हाफिज ने जैर उगले है आज वो पूछ रहे हैं कि वो पाकिस्तान जो हमारा सबसे बड़ा वकील है आज वो हमारे कातिल और हमारे दुश्मन और जिसने खासबाना खब्जा कर रखा है उसका इस तरीके से पुर्टबाक इस्तिक्बाल क्यूं हुआ दूजे पासे गुनागरां दे कारवाई देली पाकिस्तान पोर पुखता सबुता दी मंग का रहे है जिस तरह हो 26 गैरां दे मुंबई हमलेते करदा है पर इस वार महौल वाक है दुनिया पहला तो ही आईएस आईएस ते दैशत तो तबाह हो रही है एही वज़ा कि अमरीका भी उस वार पाकिस्तान ते दैशत गरदान दे खिलाफ कारवाई देली दबाबना रहे है यूएस स्टेट डपार्टमेंट दे बुला रे जौन किर्बी ने क्या कि असी चौंदे याँ की फिठान कोर्दे दैशत गरदानों सजा मिले सानु पता है कि पाकिस्तान चिसले ही काफी लंबा विड़ा लाग सकता है 911 ने इनसाफ देली उसामा बिल नादेन तक पहुंचन विच लंबा विड़ा लाग क्या से नवाज शरीप नुए समयना चाहिद है कि उनादे कोड आखरी मौका है इस साबत करन्दा कि दैशतगर्दी दे खिलाफ जंग विच पाकिस्तान किस देवाल है पारत देवाल या दैशतगर्दाने वाल नियूज डैस्क रिपूर्ट जी मीडिया उदर जी पंजाब हिरेना हिमाचल दे संपादक दिनेश शर्मा दिनाल खास प्रोग्रम डिरेक्ट विद दिनेश विच परदान मंत्री कारले यानि पीमो विच राज मंत्री डॉक्टर जितेंदर सिंग ने साफ किता कि पठान कूट दैशतगर्दी हमले विच सुरख्या दस्तेया ने शिलागा योग कम किता है आते ऑपरेशन विच किते कोई खामी नहीं सी कि पाकिस्तान इस वार दैशतगर्दन दे खिलाफ कारवई करेगा इस सवाल उते डॉक्टर जितेंदर सिंग ने किया कि पाकिस्तान की करेगा यो खुछ जाने पर पारत हर तरांदे हलात नाल नजित्धन दे विच समरात है पहली बात तो यह कि मैं नहीं मानता कि कोई खामिया रही है मैं बार बार यह कहूंगा कोई खामिया नहीं है जैसे प्रधार मत्री जी ने काई बड़ा इसराहनिये काम हुगा बहुत इसराहनिये परशन सनी आपरेशन हुगा देखिए वो तो पाकिस्तान जाने वो क्या करेगा परतो जहां तक भारत का संबंध है बारत के सभी संबंधे ते विभाग सक्षम है हर प्रकार की प्रिस्तिती से निपटने के लिए अगे बाद देखिए होंगाल पंजाब दी सियासित दी जो किते ना किते मिशन दोहज़ास तारा यानि दोहज़ास तारांदियां चोणा दे अलेद वड़े को मुद्य ही नसर आ रही है जिहाज दिल्ली देविच कैप्टन अमरिंदर सिंग कॉंग्रिस दी मीत परदान राखुल गांधी देनाल मुलाकात करन दिली पहुंचे होई ने मिशन दोहज़ास तारा दे ताहत एस मिलने नों काफी एहम मन्या जा रहे है नम ये टीम दी गलबात हो सकती है कैप्टन ते रहुल बचाड़े जदो गलबात होएगी ते नालनल मागी मेला सियासी कॉंफरेंसा मागी मेले दे विच होणी है आम आदमी पार्टी अर्विंद केजरीवाल नों पहला ही सदा दे चुकिया अर्विंद केजरीवाल किया जारा कि पहुंच लेने ते ये इस विचले होन खबरे भी है कि राहुल गांदी नों भी सदा एस सियासी कॉंफरेंस दे विच मागी मेले उते पहुंचन दा दिता जा सकता है आज कैप्टन अमरिंदर सिंग पहुंचे ने या फिर कुछ होर लीडर भी ने पंजाब कांग्रेस दी जो ओना दे नालने गोरव सड़े बारा वजे दे करीब राहुल गंदी कैप्टन अमरिंदर सिंग दी मुलाकात होएगी कैप्टन अमरिंदर सिंग पिछले कुछ दिना तो राहुल गंदी दा इंतिजार कर रहे सेगे क्योंकि विदेशी दोरे ते गे हुए से के राहूल गंदी चुटियां मनान वस्ते और उस तो बाद कल ही पारत परते ने होना अज साड़े बारावेदे करीब एह मुलाकात है क्योंकि कैप्टन अमरिंदर सिंग हुन पंजाब कॉंगरस दे परदान बन चुके ने और एक न पंजाब सरकार नों पहलना ही के रंदी कोशिच किती जा रही है और कैप्टन अमरिंदर सिंग खुद मंदे ने की इस वार मुकाबला जो है अकाली दल दे नाल नाल आम आदमी पार्टी नाल भी है उसनों निजिठन ली के इस तरिके नाल रंदी तियार किती जावे इस व नहीं कह चुकी है कि अर्विन केजरिवाल मागी मिले थे पहुंचन के और पंजाब दी सियासत नों अगर देखे जावे था मागी मिला काफी एहम रिंदा है तमाम जो सियासी पार्टियां ने और उते कॉन्फरेंसां कर दिया ने और उमीद किती जा रही है कि जैस तरिके तो बाद कैपे अमरिंदर सिंग जो दो भाहर आंदे ने के गल्बात के अंतर पंकाता नमाद दो नजर्वनाए रखना अप डेट टो अड़ी तो लेंदर माँगे तांक्रेस दे पंजाब दे परदान कैपे अमरिंदर सिंग दिल्ली विच ने मागी मेले दिली सद्दा राहूल गांदी नो भी किया जा रहा है कि जरूर दिता जाएगा। सिंग दिल्ली विच ने मागी मेले दिली सद्दा रहा है। सियासी पार्टियं में चाले एह हुन दोडल की नजर आ रही है। सिंग दिल्ली विच ने मागी मेले दिली सद्दा रहा है। सिंग दिल्ली विच ने मागी मेले दिल्ली विच ने मागी मेले दिल्ली सद्दा रहा है। सिंग दिल्ली विच ने मागी मेले दिल्ली विच ने मागी मेले दिल्ली सद्दा रहा है। विदान सबा चुनावा तक जड़ी कारे करम होड़े ने दोनों तिनों पार्टियां दे ओनों मन के चलिये। ज़ा मागी दा सियासी कॉन्फरेंस दिल्ली विच ने मन के चलिये। आज जड़ी है कि रहुल गांदी नो कैप्टेन अमरेंदर सिंग मिल रहे ने। कैप्टेन बंन तो बाद उना थी पहले सियासी रैली होए गी वह एक एक अमीद की जा रहे है कि नो आणदा सद्द वी दे सक्देने। वीचे ते हो सकता है जिस रहा कांदी दियुक्त लिए शाफ को जाएगी कि या मेंṦेने को चालि लए नुसाफ लयlasते कि यो manifold ताकत दिखान वास्ते लगी हुई है बलकि सियासी वजूद जड़ा हैगा उसनों भी वचान वास्ते लगी हुई है चंडिगढ नगर निगम जड़ा है कांगरस दी होई हार ते सापका केंदरी मंत्री पवनकुमार बंसल अते सापका केंदरी मंत्री मनीश तिवाडी दे गोट एक दुझे ते उंगलियां चुकन लगेने। कांगरस दे सिनियर आगू पवनकुमार बंसल ते कांगरस नू कंपनी दी तरा चलाओं दे इलजाम लाएने। क्याना होगा कि चंडिगर्ड में मेरपद के चुनाव हारने के बाद कॉंग्रेस के नेताओं की गुटबाजी उभर के सामने आ रही है। कैमेरमेन पर मोट के साथ निती का महेश प्रीजी मीडिया चंडिगर्ड। ता चंडिगर्च भी कांग्रेस दी तर्ड़े बंदी नज़रा रही है पंजाब दे विच पहलावी तर्ड़े बंदी दे इलजाम कांग्रेस दे लागदे रही है। अग्यवादें सरबत खालसा वलों अकाल तक्त दे जथेदार इलाने गए जगतार सिंग हवारा नो सनमान देन लई एक सिख जथा फटेगर्ड साहब तो दिल्ली पहुंच चुक है इस जथे वलों अज़ जथेदार सिंग हवारा दा सनमान के ताचावी का वाक्वाक्स जथे बंदियां दा एक अफिला दिल्ली वाल कूच का रहाए जथे सरबत खालसा दे वलों अकाल तक्त दे जथेदार इलाने गए जगतार सिंग हवारा नो सनमान कीता चावेगा एस काफले दे विच वाक वाक सिक चत्थे बंदियां शामलने पंज प्यारयाने अमरिस सर विच शिरियकाल तक साहिप तो अरदास कर दिल्ली दे वाल कूच कीता सी ते फतेगार सा विच कुछ समा रुकन दो बाद एक काफिला हुन दिल्ली वाल निकड़ चुकाई पंज प्यारयाने शिरियकाल तक साहिप तो अरदास कर दे लेके आयेने बीते वरे 10 नवंबर नू सिक चत्थे बंदियां दे वलों बुलाएगे सिर बात खाल सा विच जक्तार सिंग हवारा नू शिरियकाल तक साहिप ता जथेदार इलाने के से हवारा नेवी सिक जथे बंदियां दे इस फैसले नू मन्जूर कीता से तो अंदासिये के जगतार सिंग हवारा पंजाब दे सापका मुख मंतरी ब्यान सिंग दे कतल कांड विच सजाप उक्तर आए हरप्री सिंग, जी मीडिया, फतेगर साप अगे बादें ते होंगाल सर्दी दी होगी, महिना जनवरी दे ते नाल कारोबार परबाबत हो रहा जिस जनवरी विच सर्दी पुरे शबाबत होनी चाहिए दी सी, उस महिने विच पारा लगातार वधा जा रहा इस सिद्धा असर सर्दी दे कपड़्यां दी मार्केट अते इस कारोबार नाल जुड़े लोका होते पहरे हैं लुद्धियाना तू एक खास रिपोर्ट देखो सर्दी दे कपड़्यां दी मैनूफेक्चरिंग तड़ लिनाड हुई थोक विच स्टॉक वी ख्रीते गए जनवरी चल रही है पर सर्दी इनन दुकांदारां देले गहकान दी तरह हुगी है जो आई ही नहीं रही उन्जे सर्दी ही नहीं ता लोक सर्दी दे कपड़े क्यों खरीतनगे लोद्याना विच पंद्रा तो वी हजार हौजरी इंडस्टी ने लखा लोग इस विच कम कर देने बिजनस नू करीब चारी फी साद्दा नुकसान होया है अग्ये वी बहित्री दी कोई उमीद नजर नहीं आउँ दी यहां पर 15 से 20 हजार हौजरी इंडस्टी है जो छोटी और मध्यम स्तर तक की है और इसमें 15 से 20 लाग लोग रोजगार प्रापद करते हैं और आज उनका जो रोजी रोटी है वो बहुत ज़्यादा गंभीर स्तिती में उनका अर्थिक स्तिती आ गई है क्योंकि पहले से ही 40 प पड़ा हुआ है वो माल बहुत डंप हो गया है वो माल भिक नहीं रास आम तोरते दिसंबर जन्वरी विच कमबा देनवाली ठंड हुंदी है पर इसवार पारा हाई है अथे ठंड पूरी तरह गाइब है देश पर विच सर्दी दे कपड़ें दा कारुबार इस ठंड तों में जन्वरीच पेंदी है ठंड नहीं आ रही पर लोडी दा त्योहार ने लिए लोडी तो पहला गूंज रही है सुन्दर मुंद्री दी गूंज जिहां तो अनुलाय चाल दें मांसा जिते मनाई गई 101 दी लोडी ते एस समागम दी मुख महमान बढ़े अकाली दल दी मनाई जा रही है ए मांसा दी तस्वी जिते 101 कुडिया दी लोडी मनाई गई ते पेशकार्या दिती आ गई है समागम दी मुख में मांसा ना काली दाल दी आगू बीबी जगीर को जिना ने क्या कि लोकानों कुडियां प्रती आपनी सोच बदलन दी सरूरत है ते सरकार वल अचकाल ते यादी लोडी मनाई दा रुजान काफी वद गया पर फिर वी आजवे कुडियां प्रती समाज दी गुलाम सोच दे मामली वी समय समय ते सामने आरे ने बल्देव शर्मा दिनाल भूर रिपोर्ट जी मीटिया मांग सा ते फिलहाल दली मने अजास देव तान बादेव